पुर्ऴप को, फ़िलैंडे वह को, जआए सब्सकार दोस्तों पुर्भुवा सीरी मलीजी की जये सतगुरुसिरी मालीजी की जये जये समिसान काली मैं अब अन्रेश कुमार पांचाल आपने महाकाली चैनल में आप सभी भाईयों का आप सभी बैंडों का फिर इसे स्वागत करता हूँ मैं बगत अनरेश कुमार पांचाल आज आप सब भाईयों के लिए ख्वाजा जी का एक सावर मंतर लेकर आया हूँ इस मंतर के जरिये आप किसी के उपर से उतारा करके ख्वाजा जी को इसी मंतर के जवार भेट दे सकते हो जैसे किसी को कोई भी रोग हो कैसी बिमारियों मिठे चावलों की कच्ची पके ही मिठे चावल की जैसे इसकी भेट होती है वो दे सकते हो इसमें पके चावल लेओ पके हुए मिठे चावल सावा किलो उसमें साथ लड्डू बुंदी के साथ पता से साथ लोंग साथ लैची एक मिठा पान और साथ गुलाब के फूल दो इतर की सी सी साथ अगर बत्ती और एक शिकरट और चो मुखा सर्शो के तेल का दीपक ये बना जोत निरंजन ओम कार जोत हरी सत नाम आदेश गुरू का ओम गुरू जी ला इलाहा इलाला मुहम्मद मेरा रसूल बिस्मिल्ला रह्मान रहीम या ख्वाजा खिजर तुमो ओलिया सभी पीरों के पीर अल्ला है मेरा बादसा मुहम्मद है मेरा वजीर ख्वाजा खिजर जि जमूल पीर पीर पीराने पीर दस्तगीर ख्वाजा 22 ख्वाजा पीर चले पीराने पीर 22 ख्वाजा करे मददगीर मिठे चावलों का दोसा कर कबूल हुक्म अल्ला का काम हमारा कर याख वाजा कर मदद कर मदद कर मदद कच्ची पक्की हाजरिया नू कर कबूल कर कबूल दुहाई अल्ला की एक लाक अस्ची अजार पी रादी वास्ता यह मंतर है दोस्तों मंतर कोई जादा बढ़ा नहीं है छोटा सा मंतर है मंतर एक बार और सुन ले इसमें आपने सबसे पहले बोलना है जोत निरंजन ओमकार जोती हरी सत नाम आदेश गुरू का ओम गुरू जी ला इलहा इल्ला मुहम्मद मेरा रसूल अल्ला बिस्मिल्ला रह्मान रहीम या ख्वाजा खिद्र तुम हो ओल्या सभी पीरा के पीर अल्ला मेरा बादसा मुहम्मद मेरा वजीर ख्वाजा खिज्र जिन्दा है मेरा जिन्दा है पीर बारा इमाम जुमला पीर पीराने पीर दस्तगीर बाइस ख्वाजा पीर पीराने पीर बाइस ख्वाजा कर मदद गीर मिठे चावलों का दोसा कर कबूल हुकम अल्ला का काम हमारा कर याख वाजा कर मदद कर मदद कर मदद कच्चियां पक्कियां हाजरियां नू कर कबूल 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 दुहाई अल्ला की एक लाक असी हजार पीरा दा वास्ता यह मंतर है दोस्तो इस मंतर को आप कम से कम 101 बार जाप करें पहले ठीक है 101 बार जाप करें 11 दिनों तक यह मंतर सीध होजेगा आपका वैसे इसको ग्रैन पे होली पे दिवाली पे भी सीध कर सकते हो किसी सुब दिन पर भी सीध कर सकते हो ये मंतर आपका सिद होजेगा चलने लगजेगा जब आपको किसी के उपर से कोई हाजरी उतार नहीं है तो इस मंतर को पढ़ के उतार दे इस मंतर को साथ बार पढ़ के रोगी के उपर से उतार कर चलते पाने में छोड़ दे फिर देखे रोगी, 24 घंटेगन्द अंदर ना ठीक हो जे फिर कहना लेकिन इस मंतर को बिना गुरू की ना करे गुरू की इजाजेश करे, गुरू के असिरवास से करे कहीं बार आदमी ऐसा होता है कि अगर लेकर रोग उतर जाता है लेकिन आपके उपर चड़ गया या आपका कोई नुक्सान हो गया तो ऊसमें मेरी कोई जिम्मिवारी नहीं है अगर मेरी किसी भाइ को हो आ या मेरी किसी भेन को गुरु दिख्षा लेकर कोई साधना करनी है ख्वाजा जी की साधना करनी है मा काली की साधना करनी है भैरो जी की साधना करनी है तो हर सनिवार को हरियाना करनाल में गुरु दिख्षा दी जाती है हरियाना करनाल हरियाना करनाल में और मिलना का समय सुबह नो से तीन बजे का है, सुबह नो बजे आईए, नो बजे से लेके सिरब तीन बजे तक मिलते हैं, ठीक है, और आने से पहले एक बार फोन जुरूर करे, हमारी गुरुदिक्षा का पांस से क्यामनर पेस्टोल का और एक पास्पोर्ट साइज फोटू ह ये लेके आना पड़ेगा, अगर कोई भाई या कोई मेरी भैन नहीं आ सकते हैं, तो अपने घर में बुलवा सकते हो, और गुरुदिक्षा ले सकते हो, अगर मेरी किसी भाई किया मेरी किसी भैन की गद्दी बंदी होई है, संगत रुकी होई है, तो अपनी गद्दी और स सब्सक्राइब करनार में गुरुदिखसा दे जाती है मिलने का समय सूबह नो बज़ें से और आने से पहले एक बार फोन जरूर करें अगर हाँ अगर आपको कोई साधना की कोई मंतर की किसी सकती की जानकारी चीए तो मुझसे फोन करका भी ले सकते हैं नीचे टाइटल में मेरा नंबर लिखाओ अगर आपको हमारी यह वीडियो हमारे यह चैनल अच्छा लगे तो किर्पया ज्यादा से ज्यादा लाइक करें शेयर करें और सस्क्राइब करें और बाल आईकोन का बटन जरूर दभाया करें और मेरा जो फेस्बुक पेज है उसको भी ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें ताकि आप लोग भी नहीं जानतार इने नोटिपिशन मिलती रही फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ रेख नहीं वीडियो के साथ जै माकाली जै समिशान